Hello friends, welcome back. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे WHAT-IF ANALYSIS functions के बारे में, जो कि हमारे पास होता है ये डेटा टैब में, और यहाँ पे होता है WHAT-IF ANALYSIS. और इसमें तीन फंक्शंस की बने हमारे पास, Scenario Manager, Goal Seek और Data Table. आज हम लोग इन तीनों फंक्शंस के बारे में डिस्कस करेंगे। तो फर्स्ट हमारे पास है हमारा, अ, Scenario Manager. तो WHAT-IF ANALYSIS में Scenario Manager फंक्शन के बारे में हम डिस्कस करेंगे पहले। तो Scenario Manager में क्या है कि हमारे पास सपोज कीजिए यहाँ पे एग्जांपल में principal amount, rate of interest और टेन्योर गिवन है, ठीक है। उसके हिसाब से मंथली ईएमआई कितनी बनेगी अलग-अलग सिनेरियो में, ठीक है। तो जैसे इस फंक्शन में Scenario Manager में क्लिक करता हूँ तो मेरे पास कुछ ऐसा डायलॉग बॉक्स ओपन होगा और इसमें हम सिनेरियोस अलग-अलग ऐड करेंगे। तो पहले हम सिनेरियो देखेंगे कि प्रिंसिपल अमाउंट हमारे पास अलग-अलग हम, अ, लोन अमाउंट चेंज करें, ठीक है। रेट ऑफ इंटरेस्ट और टेन्योर हमारे पास कांस्टेंट रहे, एक फिक्स वैल्यू रहे, तो उसके हिसाब से प्रिंसिपल अमाउंट जो चेंज हो तो हमारी मंथली ईएमआई उसके हिसाब से कितनी बनेगी। तो मैं सिनेरियो का कोई भी नाम दे देता हूँ, ठीक है। जैसे मान लो मेरा प्रिंसिपल अमाउंट 50,000 रखता हूँ पहले, तो मैं इसका नाम दे दिया 50,000। और चेंजिंग सेल्स, चेंजिंग सेल्स ये रहेंगी, मैंने इसको डिफाइन कर दिया, ठीक है। और यहाँ कमेंट में आप लिख सकते हो, कुछ भी आप लिख सकते हैं, प्रिंसिपल 50,000, ओके पे क्लिक कर दें, ठीक है। प्रिंसिपल यहाँ पे 50,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट है 10.95% और मंथ्स कितने, 12 मंथ्स के लिए, ठीक है। इसको ऐड कर दिया, एक हो गया। अब दूसरा सिनेरियो सपोज कीजिए, अ, लोन अमाउंट है हमारा 75,000, तो मैंने इसका सिनेरियो दे दिया 75,000 name. Changing cell, cells हमारे पास डिफाइन है और यहाँ पे कमेंट्स में आप लिखते हैं प्रिंसिपल 75,000, ओके, ठीक है। 75,000, रेट ऑफ इंटरेस्ट 10.95% और मंथ्स 12, ऐड। ऐसी तीन तीसरा सिनेरियो, लोन अमाउंट हम अगर हमें लेना हो 1 लाख रुपए, ठीक है। तो और चेंजिंग सेल ये रेंज सिलेक्टेड है, यहाँ पे कमेंट में लिख दे प्रिंसिपल 1 लाख, ओके, 1 lakh rupees, rate of interest और मंथ्स ट्वेल्व। ओके, तो हमारे पास तीन सिनेरियोज है आ गई, ठीक है। फिफ्टी थाउजेंड प्रिंसिपल अमाउंट हो, सेवेंटी फाइव थाउजेंड प्रिंसिपल अमाउंट हो और one lakh rupees principal amount हो, तो उसके हिसाब से मंथली ईएमआई कितनी बनेगी। और यहाँ पे principal amount month on month basis, interest amount month on basis और total E M I month on basis आ जाएगी। तो यहाँ पे इस सिनेरियो पे क्लिक करके हम सिंपली शो पे क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हो फिफ्टी थाउजेंड पे रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारा ये रेडी हो गया। Scenario Manager में जाएंगे तो ये सिनेरियोज आ गई। अब पहले सिनेरियो को देखते हैं, क्लिक करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट ये आ रहा है फिफ्टी थाउजेंड पे इस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे और इस टेन्योर के साथ ईएमआई बनेगी फोर्टी फोर हंड्रेड एटीन रुपीज़, ठीक है। मंथली ईएमआई मैंने निकाली है इसे पीएमटी फंक्शन से, और पीएमटी फंक्शन मैंने पिछली वीडियो में ऑलरेडी आपको समझा दिया है, आप वहाँ से आप जाके वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक आई बटन में है, ठीक है। और सेवेंटी फाइव थाउजेंड प्रिंसिपल अमाउंट है दूसरा सिनेरियो, इसको शो करेंगे तो ईएमआई अकॉर्डिंगली चेंज हो गई, ठीक है। इसी तरह तीसरा सिनेरियो वन लाख रुपीस अगर प्रिंसिपल अमाउंट है तो उसके ईएमआई ये आ गया यहाँ पे चेंज होके, ठीक है, ट्वेल्व मंथ्स के लिए। अब इस सिनेरियो को हमने इस सिनेरियोज में क्या किया, हमने प्रिंसिपल अमाउंट चेंज करके देखा, ऐसे ही हम टेन्योर भी देख सकते हैं, ठीक है। उससे पहले अगर हमें अब समरी देखनी हो तो यहाँ पे समरी भी हम देख सकते हैं। समरी, समरी कुछ जो है ऐसे टेबुलर फॉर्म में आ जाएगी क्योंकि वैल्यूज़ पचास हज़ार पे, ठीक है, पचास हज़ार पे इस रेट ऑफ इंटरेस्ट के साथ इतने महीने की ईएमआई, इतने महीने के लिए पर मंथ ईएमआई इतनी बन जाएगी, ठीक है, ऐसे सेवेंटी फाइव थाउजेंड, ऐसे ही वन लाख रुपीज़। तो पहला हमने सिनेरियो डिस्कस किया प्रिंसिपल अमाउंट से। अब इस सिनेरियो को हम टेन्योर से भी अलग अलग सिनेरियोज में देख सकते हैं टेन्योर के बेसिस पे। तो पहले क्या करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं, ठीक है। अब हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट फिक्स्ड है और रेट ऑफ इंटरेस्ट भी फिक्स्ड है। आप चाहें तो सिनेरियोज में अलग अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट भी ले सकते हैं, ठीक है। मैं यहाँ पे Scenario Manager में जाके इन तीनों सिनेरियो को डिलीट कर देता हूँ। अब आप इसे नया सिनेरियो ऐड करते हैं। सपोज कीजिए टेन्योर ट्वेल्व मंथ्स का है तो यहाँ पे ट्वेल्व मंथ लिख देते हैं, या सिंपल है ट्वेल्व लिखते हैं, चेंजिंग सेल इन सेल्स में, राइट, क्रिएटेड बाय, इसमें कमेंट में लिखते हो ट्वेल्व मंथ, एक ये पहला सिनेरियो हो गया, ओके।
ठीक है, ऐड कर दीजिए। ऐसे ही सेकंड सिनेरियो 24 मंथ्स का, रेंज सेलेक्टेड ऑलरेडी, यहाँ पे 24 मंथ लिख दो। ओके, बाकी दोनों चीज़ें सेम रहेंगी, यहाँ पे खाली मंथ चेंज करने हैं हमें, तो यहाँ पे 24 लिख देते हैं, ऐड। और तीसरा सिनेरियो 36 मंथ्स का, कमेंट में लिख दो 36 मंथ्स, रेंज हमने ऑलरेडी डिफाइन की हुई है, ठीक है, यहाँ पे 36 मंथ्स, इसको ऐड कर दीजिए। ठीक है, तीन सिनेरियो हमारे पास रेडी होगी, ये आप देख सकते हो अलग अलग 12 महीने, 24 महीने और 36 महीने की। तो अब 12 महीने को हम शो करेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे 12 है, तो ये बाय डिफ़ॉल्ट उतने महीने की ई एम आई दिखाएगा। फिर 24 पे अगर सेलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हो 1 लाख रुपए का प्रिंसिपल अमाउंट लोन का इस रेट ऑफ इंटरेस्ट का 24 महीने के लिए हमने लिया है, तो पर मंथ ई एम आई हमारी बनेगी forty six hundred fifty eight rupees. और यहाँ पे आप देख सकते हो मंथ ऑन मंथ बेसिस पे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट भी चेंज हो रहा है, ठीक है, वो भी आप देख सकते हैं कैलकुलेट करके, और ई एम आई हमारी मंथली इस हिसाब से बन रही है। ऐसे ही 36 मंथ्स का देखना हो, ये देखिए 36 महीने आ गए टेन्योर, उसके अकॉर्डिंगली ई एम आई चेंज होगी मंथली, ठीक है। और यहाँ पे month on base, month on month basis पे प्रिंसिपल और इंटरेस्ट अमाउंट भी कैलकुलेट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, अब इसका हमने समरी देखना होता है, यहाँ पे समरी पे क्लिक करके ओके प्रेस करेंगे तो यहाँ देखिए करंट वैल्यूज़ में आ गए, मंथ्स आ गए हमारे 12, 24, 36, प्रिंसिपल अमाउंट हमारा ये रहा 1 लाख रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट, ठीक है, और मंथ्स अलग अलग मंथ्स में जो है ये करंट वैल्यू ये इसलिए आ रही क्योंकि यहाँ पे अभी जो है करंट में वैल्यू ये है 1 लाख रुपए, रेट ऑफ इंटरेस्ट ये, और टेन्योर जो है 36 महीने। तो ये सिनारे में 12 महीने की ई एम आई ये बनेगी, 24 महीने की ई एम आई ये बनेगी और 36 महीने की ई एम आई ये बनेगी। तो ये हमने WHAT-IF Analysis में, तो ये हमने WHAT-IF Analysis में Scenario Manager डिस्कस कर लिया, राइट। अब हम क्या करते हैं, इसको डिलीट कर देते हैं या इसको रहने भी दे सकते हैं, ठीक है। अब WHAT-IF Analysis में हम देखेंगे goal seek function. Goal seek function जो है हम यूज़ करते हैं कब, जैसे मान लो कि हमें एक एस्टिमेटेड वैल्यू चाहिए, एस्टिमेटेड वैल्यू के हिसाब से आ, जो है वो हम जो है प्रिंसिपल अमाउंट जो है कितना हमें या फिर हमें कितना लोन मिलेगा वो हम हमें देखना हो तो वो हम Goal Seek फंक्शन से देख सकते हैं। अब सपोज कीजिए प्रिंसिपल अमाउंट हमारे पास 1 लाख है, ठीक है, इस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे 36 महीने के लिए हमारी ई एम आई बन रही है बत्तीस सौ बहत्तर रुपये, ठीक है। तो अगर मैं कैपेबल हूँ मंथली ईएमआई पे करने के लिए, जैसे सपोज कीजिए पाँच हज़ार रुपये मंथली ईएमआई में पे कर सकता हूँ, तो उसके हिसाब से मेरे को लोन कितना मिल जाएगा, ठीक है। या फिर मैं बत्तीस सौ नहीं सिर्फ ढाई हज़ार ही यानी पच्चीस सौ रुपये ही पे कर सकता हूँ, तो उसके लिए मैं उसके उसके लिए मेरे को कितना लोन मिल जाएगा, ठीक है। तो वो यहाँ पे Goal Seek फंक्शन से हम लोग जो है फाइंड कर सकते हैं। तो यहाँ WHAT-IF Analysis में जाके what if में WHAT-IF Analysis में जाके Goal Seek फंक्शन पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे सेट सेल, सेट सेल क्या, ये सेल, इस सेल में हमें देखना है ईएमआई अमाउंट, ठीक है। ई अमाउंट ई एम आई अमाउंट कितना मैं पे कर सकता हूँ, सपोज कीजिए अगर मैं ढाई हज़ार ही पे कर सकता हूँ, ठीक है, ढाई हज़ार पे कर दिया बाय चेंजिंग सेल, तो यहाँ पे लोन अमाउंट मेरे को कितना मिल जाएगा, ओके पे प्रेस करेंगे तो यहाँ ढाई हज़ार मंथली ईएमआई जब मैं पे करूँगा तो मुझे लोन कितना मिलेगा, सिर्फ छिहत्तर हज़ार चार सौ सत्रह रुपये का, तीन तीन साल के लिए, ठीक है ना। आपको अगर वैल्यू ये रखनी तो ओके प्रेस करें या फिर कैंसिल कर दें। इसी तरह से मंथली ईएमआई में जो है पाँच हज़ार पे कर सकता हूँ तो मुझे कितना अमाउंट मिल जाएगा वो भी देख लेते हैं। सेट सेल मंथली ईएमआई, ठीक है, to value five thousand by changing cell this, ठीक है। तो अगर जब मैं पाँच हज़ार पाँच हज़ार रुपये मंथली ईएमआई पे कर सकता हूँ तो मुझे लोन जो है कितने का मिल जाएगा, एक लाख के बदले एक लाख बावन हज़ार आठ सौ पैंतीस रुपये इतने इतने महीने के लिए इस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, ठीक है। तो आप इस वैल्यू को रखना चाहें तो ओके प्रेस कर दें, नहीं तो कैंसिल कर दें, ठीक है। तो ये हमने Goal Seek फंक्शन डिस्कस कर लिया। इसी तरह से WHAT-IF Analysis में Data Table, Data Table में क्या होता है, Data Table के लिए सपोज कीजिए यहाँ पे मंथली ईएमआई मेरी बन रही है ये, ठीक है, इस रेट ऑफ इस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे इतने महीने के लिए और इतने प्रिंसिपल अमाउंट पे। जैसे हमने अलग अलग सिनेरियो के लिए, सिनेरियोज देखने के लिए हमने सिनेरियो फंक्शन यूज़ किया था, Scenario Manager. अब यहाँ पे मैं Data Table के लिए हम यहीं पे इसी पेज पे हम एक साथ जो है ईएमआई देख सकते हैं अलग अलग प्रिंसिपल अमाउंट की। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ जैसे पचास हज़ार, ठीक है, पचहत्तर हज़ार, फिर एटी फाइव थाउजेंड, फिर एक लाख रुपए, अब करना क्या है हमें, इन इन प्रिंसिपल अमाउंट पे हमें मंथली ईएमआई कितनी बनेगी वो यहाँ पे दिख जाएगी। किस फंक्शन से? Data Table से। तो हमें क्या करना है, यहाँ पे ऐसे सेलेक्ट कर लेना है सेल को। उसके बाद WHAT-IF ANALYSIS में Data Table, राइट। अब इसमें दो ऑप्शन दिख रहे हैं, row input cell, column input cell, यानी जो डेटा हमारा है वो रोज में है या कॉलम में है। तो डेटा हमारा कॉलम में है तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। कॉलम इनपुट सेल यानी यहाँ पे किसको सेलेक्ट करेंगे, प्रिंसिपल अमाउंट को, ठीक है। और यहाँ पे ओके प्रेस कर देंगे तो आप देख सकते हो पचास हज़ार पे इतनी इतनी ईएमआई बन जाएगी, पचहत्तर हज़ार पे इतनी ईएमआई बन जाएगी, पचासी हज़ार पे इतनी बनेगी और एक लाख पे इतनी ईएमआई बनेगी। यहाँ पे आप देख भी सकते हो एक लाख यहाँ पे अमाउंट था और मंथली ईएमआई हमारी इतनी बन गई। अब यहाँ पे प्रिंसिपल अमाउंट भी मैं जैसे मान लो पचास हज़ार चेंज कर देता हूँ यहाँ पे, तो ये बन गई अमाउंट हमारी पचहत्तर हज़ार पे चौबीस सौ चौवन रुपये, पचासी हज़ार पे सत्ताईस सौ इक्यासी, ठीक है। और फिर एक लाख पे हमारी ईएमआई बन गई बत्तीस सौ बहत्तर रुपये। तो इस तरह से WHAT-IF ANALYSIS function use करके आप आ, आप अकॉर्डिंगली अपने हिसाब से मल्टीपल सिनेरियोस और Goal Seek फंक्शन और टेबुलर फॉर्म में डेटा जो है आप देख सकते हैं। गाइस अगर वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं आपको वीडियो कैसे लगी। बाकी मैं ये जो है एक्सेल फाइल जो है इसका लिंक जो है आपको प्रैक्टिस के लिए डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। Thank you.